Hello students, today we start chapter one. Okay, क्या नाम है इसका? 3 digit numbers. आज हम इसमें पढ़ेंगे कि तीन अंकों की संख्याएँ क्या होती हैं, इसे कैसे लिखते हैं, कैसे पढ़ते हैं। ठीक है, हमने in previous class, previous class में हमने क्या पढ़ा था? टू डिजिट नंबर पढ़ ली थी, जैसे कि टू डिजिट जिसमें कि दो डिजिट आती हैं, दो अंकों की संख्या होती है जो, जैसे कि सबसे बड़ी हमारी टू डिजिट नंबर क्या है? Ninety nine. नाइन्टी नाइन के बाद क्या आता है? वन हंड्रेड। इसमें देखिए कितनी डिजिट है, वन टू थ्री, तो ये हो जाएंगी आपकी 3 digit numbers. ओके, जैसे कि यहाँ पे आपको बता रखा है, जैसे कि ये जो वन है, टू थ्री फोर फाइव, ये क्या है आपकी वन डिजिट नंबर है। टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, आगे जितनी भी दो डिजिट की नंबर होंगी उसको क्या बोलेंगे? टू डिजिट नंबर। ठीक है, representing numbers on the abacus. Abacus में हम कैसे उसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, इसके बारे में है। जैसे कि one ten and four ones, तो टेंस वाले में आपको क्या करना है, एक बीट बनाना है, एक बिंदु बनाना है, ठीक है, सर्कल छोटा सा, और वंस वाले में आपको फोर बनाने हैं। ठीक है, ये आपका अबेकस का है। क्या अबेकस कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो देखिए, count the beads and fill in the boxes. आपको बीड्स काउंट करना है और बॉक्स में लिखना है। जैसे कि ये टी है, टी मतलब कि टेंस, टेंस में देखिए कितने बीड्स बने हैं, वन टू थ्री, तो यहाँ पे थ्री लिखना है। यहाँ पे वंस वाले में कितने बीड्स बने हैं, वन टू थ्री, तो यहाँ पे थ्री लिखना है। तो ये क्या बन जाएगा, थर्टी थ्री। ओके, ऐसे ही आपको ये सारे करने हैं। ठीक है, जैसे कि ये टेंस, टेंस में गिनेंगे कितने हैं, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे फोर लिखेंगे। वंस वाले में गिनेंगे तो यहाँ पे कितना है, one two three four five six, तो six, four tens six ones, तो ये क्या बन जाएगा, फोर्टी सिक्स। टेंस वाले में गिनेंगे यहाँ पे one two three four five, five tens, और यहाँ पे वंस वाले में गिनेंगे तो सिक्स वंस। ओके, ऐसे ही आपको बीट्स काउंट करना है और बॉक्स में लिखना है। ओके, आज हम करेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट वन। एक्सरसाइज वन पॉइंट वन है fill in the boxes. Boxes में आपको भरना है। ठीक है, जैसे कि ये जो फाइव है, फाइव के नीचे क्या है? अंडरलाइन। तो ये जो फाइव है वो कौन से प्लेस पे है? फाइव आपका वंस प्लेस पे है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे वंस। तो वंस लिखेंगे तो आपको इस बॉक्स में भी क्या लिखना है? वन। और यहाँ पे अंडरलाइन किस नंबर के नीचे है, कौन सा डिजिट है? फाइव। तो फाइव में हम वन मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव वन ज़ा फाइव। ओके, ऐसे ही थ्री, थ्री कौन से प्लेस पे है? टेंस। तो हमें टेंस प्लेस पे है, तो हमें यहाँ पे क्या लिखना है? टेन। और इस थ्री को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टेन ज़ा थर्टी। ओके, ऐसे ही आपको आगे करना है। जैसे कि एट है, जो एट है वो वंस प्लेस पे है, यहाँ पे वंस लिखेंगे, मतलब कि वन, ठीक है। तो एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, एट वन ज़ा एट। ऐसे ही फाइव का, फाइव कौन से प्लेस पे है? ये टेंस प्लेस पे है, तो यहाँ पे लिखेंगे टेंस। टेंस का क्या लिखेंगे? टेन। फाइव को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव टेन जा फिफ्टी। ओके, ये है वंस, ये है टेंस। तो ये जो थ्री है वो टेंस प्लेस पे है, लिखेंगे टेंस, टेन, थ्री टेन ज़ा थर्टी। आपको ये काम वर्क इसमें बुक में ही करना है। Okay, exercise one point two, one point two में भी आपको सेम ऐसा ही करना है। जो वंस प्लेस का है वंस के कॉलम में लिखना है, और जो थ्री है वो टेंस प्लेस पे है वो टेंस के बॉक्स में लिखना है, ठीक है। जैसे कि ये फिफ्टीन है, तो ये जो फाइव है ये फाइव वंस प्लेस पे है, तो फाइव वंस के बॉक्स में आएगा। वंस, ये जो वन है ये टेन के प्लेस पे है, तो यहाँ पे टेंस के बॉक्स में आएगा, ठीक है। ऐसे ही आपको ये सारा बुक में ही करना है। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को कैसे लिखेंगे? Three tens plus six ones. Forty three को कैसे लिखेंगे? Four tens plus three ones. Okay, ऐसे ही आपको ये बुक में करना है। ओके, नेक्स्ट है फिल इन the boxes. जैसे आपने प्रीवियस क्वेश्चन किया था वैसे ही ये भी करना है। जैसे कि थर्टी टू है तो जो टू है ये वंस है, वंस के कॉलम में आएगा, ठीक है। और ये जो थ्री है ये टेंस वाले में आएगा, तो <clears throat> थ्री टेंस और two ones. Forty five, forty five को कैसे लिखेंगे? Four tens five ones. Eighty two को eight tens two ones. Okay, आपको ये काम बुक में करना है। जैसे कि नाइन्टी नाइन है तो ये जो नाइन है ये टेंस प्लेस पे, तो टेंस वाले बॉक्स में आएगा, और ये नाइन वंस वाले बॉक्स में आएगा। ओके, ऐसे ही आपको ये काम बुक में करना है। ओके, ओके, thank you.